अगरतला में गिरफ्तार हुई TMC नेता सायनी घोष को जमानत मिल गई। उन पर पुलिस ने हिट एंड रन का केस दर्ज किया था। उनकी गिरफ्तारी के बाद TMC के लोग आग बबूला हो गए और उसके सांसद दिल्ली में गृह मंत्रालय के सामने धरना देने बैठ गए। इन लोगों ने आरोप लगाया कि त्रिपुरा के सीएम ने TMC कार्यकर्ताओं को पिटवाया और गृह मंत्रालय के सामने बैठकर वो नारे लगाने लगे।
अरे हिटलरशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। तुगलकशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
प्रदर्शन के थोड़ी देर बाद ये सांसद अमित शाह के घर से बाहर निकलते दिखे। उन्होंने बताया कि त्रिपुरा हिंसा पर उन्होंने गृह मंत्री से शिकायत की।
हमने एक तो डिटेल मेमोरेंडम दिया उनको त्रिपुरा के सब घटना के बारे में।
इस बीच ममता बनर्जी भी दिल्ली पहुंच गई। सायनी घोष की गिरफ्तारी के बाद TMC गुस्से में आ गई और अभिषेक बनर्जी ने त्रिपुरा सरकार और बीजेपी पर जबरदस्त हमला किया। यही नहीं, उन्होंने एक वीडियो भी शेयर किया जिसमें शोरगुल और खूब सारे पुलिस वाले नजर आए। इन लोगों के बीच एक दूसरा शख्स भी नजर आया जिसे चोटें लगी दिखी। दावा किया गया कि वीडियो में पुलिस ने एक शख्स को जानबूझकर पीटा। ये वीडियो शेयर करते हुए अभिषेक बनर्जी ने आरोप लगाया कि त्रिपुरा के मुख्यमंत्री पुलिस का अपने मतलब के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि बीजेपी ने इसे TMC की सियासी चाल का हिस्सा माना। सायनी घोष की गिरफ्तारी के बाद TMC ने त्रिपुरा में हिंसा का मुद्दा जोर शोर से उठाया। वहीं सारी सियासी उठपटक के बीच सायनी घोष को राहत मिल गई, उन्हें जमानत मिल गई। पुलिस ने दावा किया कि सायनी घोष पर पहले से ही हिट एंड रन का केस दर्ज किया गया था और इसीलिए उन्हें गिरफ्तार किया गया था, जिसके बाद उन्हें अगरतला की जिला अदालत में पेश किया गया। वो जब पुलिस की गाड़ी से उतरी तो काफी गहमा-गहमी नजर आई। पेशी के बाद सायनी घोष को जमानत मिल गई। उन पर हिट एंड रन का केस दर्ज है और उन्हें इसी मामले में राहत मिली। लेकिन आरोप है कि उन्होंने मुख्यमंत्री बिप्लब देव की सभा के दौरान उन्हें धमकी दी थी, जिसके बाद त्रिपुरा में बीजेपी और TMC की लड़ाई शुरू हो गई और वहां हिंसा का मुद्दा गर्मा गया। सौ बात की बात है कि त्रिपुरा में नगर निकायों के चुनाव हो रहे हैं, जिनमें वोटिंग 25 नवंबर को होनी है और उसी में प्रचार करने के लिए बांग्ला फिल्मों की अभिनेत्री और TMC की यूथ विंग की अध्यक्ष saayoni ghosh अगरतला पहुंची थी, जिन पर आरोप है कि उन्होंने एक जगह त्रिपुरा के सीएम बिप्लब देव की सभा के नजदीक खेला हो में नारा लगाया, जिसके बाद बीजेपी और TMC कार्यकर्ताओं में हिंसक झड़प शुरू हो गई और उसी मुद्दे पर TMC के नेताओं ने दिल्ली में धरना दिया, जबकि वहां चुनाव में हिंसा की शिकायत सुप्रीम कोर्ट में भी की गई, जिस पर मंगलवार को सुनवाई होनी है।